रही पांच बातों की बात, शिक्षा, पानी, स्वास्थ्य, भ्रष्टाचार मुक्त प्रशासन।
नकली केजरीवाल घूम रहा है।
केजरीवाल जी को ये नहीं आता कि भाई हमें पुल बनाने आते हैं, स्कूल बनाने आते हैं।
नमस्कार, मैं हूं पूनम शर्मा और आप देख रहे हैं Nav Samachar. आज हमारे साथ जुड़े हैं आम आदमी पार्टी के अध्यक्ष मुकेश डागर जी। आइए उनसे बात करते हैं नगर निगम चुनाव के बारे में कि आम आदमी पार्टी ऐसा क्या करेगी कि जनता का वोट उसे मिले। बहुत बहुत स्वागत है सर आपका Nav Samachar में।
नमस्कार पूनम शर्मा जी, और Nav Samachar का यह स्वागत भी है।
सर, मैं आपसे जानना चाहूँगी कि गुरुग्राम हरियाणा में आम आदमी पार्टी पूरी तरह से सक्रिय होना चाहती है और लोगों से वोट हासिल करना चाहती है ताकि वो जीत सके, तो ऐसी कौन सी पांच बातें हैं जिस पर लोग, जनता आम आदमी पार्टी को वोट करे?
यहाँ आने वाले समय में जो नगर निगम चुनाव हैं उसमें पार्टी अपने संगठनात्मक ढांचे को मजबूत करने पे लगी है और उन साथियों की तलाश है और उन साथियों को हम लेके आ रहे हैं पार्टी में जिनकी विचारधारा हमारी विचारधारा से मेल खाती है। रही पांच बातों की बात, शिक्षा, पानी, स्वास्थ्य, भ्रष्टाचार मुक्त प्रशासन, ये हमारी जो पांच चीज़ें हैं ये रहेंगी।
अभी भाजपा का कहना है उत्तराखंड में, जैसा कि आम आदमी पार्टी दिल्ली से आगे भी बढ़ रही है, जैसे उत्तराखंड की मैं बात करूं, गोवा की बात करूं, गुजरात की बात करूं, तो वहां पे भी आम आदमी पार्टी दिखाई दे रही है। उत्तराखंड से अभी भाजपा जैसे कह रही है कि दिल्ली संभाली नहीं जाती केजरीवाल से, अभी वो उत्तराखंड में कैसे अपनी पार्टी संभालेंगे? ये कुछ अधूरा सपना है आम आदमी पार्टी का, भाजपा का ऐसा कहना है।
देखिए, आम आदमी पार्टी की विचारधारा से पूरे देश में लोग जुड़े हैं और पूरे देश के लोग अरविंद केजरीवाल जी से प्यार करते हैं, चाहे वो उत्तराखंड हो, गोवा हो, गुजरात हो, हरियाणा हो, कुछ भी हो, वो लोग प्यार करते हैं। वो चाहते हैं कि केजरीवाल जी एक भ्रष्टाचार मुक्त प्रशासन लेके आएँ। जितने काम जो उन्होंने दिल्ली में करे हैं उसी तरह से काम दिल्ली मॉडल हमारे राज्य में लेके आएँ और पार्टी का जिस तरह से वो विस्तार करते हैं और उन लोगों को आगे लेके आते हैं जो बुद्धिजीवी हैं, पढ़े लिखे लोग हैं, जिनके ऊपर जो बेदाग हैं, ऐसे लोगों को पार्टी, हमारी पार्टी आगे लेके आने की कोशिश करती है। और इसी कड़ी में हमारे जो उत्तराखंड के जो हमने मुख्यमंत्री के जो चेहरे बनाए हैं उनको लोग बहुत ज़्यादा लाइक करते हैं, इसलिए पार्टी बहुत अच्छा वहाँ करेगी।
केजरीवाल जी का कहना है कि पंजाब में नकली केजरीवाल की सरकार आ गई है, नकली केजरीवाल घूम रहा है, इस पर आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, मैं ये कहना चाहूँगा, असली तो एक ही है और नकली की तो हम, हमने तो कहा नहीं भाई नकली कौन है, क्या है। अगर कोई इस तरह की बातें करता है तो ये उनके लिए शोभनीय है। और मैं तो ये कहता हूँ, जो केजरीवाल साहब जो काम करते हैं वो पक्का करते हैं। और वो चन्नी जी कहते थे कि भाई केजरीवाल साहब को गिल्ली डंडा नहीं खेलना आता, केजरीवाल जी को ये नहीं आता। तो केजरीवाल साहब ने उनको यही कहा है कि भाई हमें पुल बनाने आते हैं, स्कूल बनाने आते हैं।
सर, पंजाब के बारे में आप क्या सोचते हैं? क्या पंजाब में आम आदमी पार्टी जीत हासिल कर पाएगी, अपनी सरकार बना पाएगी?
बिल्कुल हमारी पार्टी कॉन्फिडेंट है। और मैं आपको बता दूं, जितने भी सर्वे अभी टीवी में अभी तक आए हैं, सब में आम आदमी पार्टी की बहुमत में दिखाया गया है। और आम आदमी पार्टी वहाँ पे सरकार भी बनाएगी। और पिछली बार पिछली बार वहाँ हमारे मुख्य विपक्षी हम पार्टी थी वहाँ पे सबसे बड़ी, और आ, कांग्रेस पार्टी कांग्रेस पार्टी की जो स्थिति आप अब देख ही रहे हो, उसमें से आ, उन्होंने कैप्टन साहब ने अपनी अलग पार्टी बना ली है, उन्होंने समझौता बीजेपी के साथ कर लिया। पिछली बार अकाली दल और बीजेपी ने मिल के चुनाव लड़ा था, तो अब की बार ये नहीं होगा। अब की बार पार्टी बहुत अच्छी स्थिति में और पार्टी ने ज़मीनी स्तर पर काम किया है।
तो जो हरियाणा में नगर निगम चुनाव होने वाले हैं उसमें आपके पास कैंडिडेट हैं सर, और आप अगर चुनाव लड़ते हैं जैसे, तो फिर क्या वो मेयर के रूप में आप चुनाव लड़ेंगे?
देखिए, हमारे 35 वार्ड हैं गुड़गांव के अंदर, 35 में से हमने 16-17 पे हमें हम अपना चयन कर चुके हैं और बाकी उनमें हमारी तलाश जारी है। जो हमारे विचारधारा के लोग होंगे उनको पार्टी टिकट देगी, उनको पार्टी आगे लेके आएगी। रहा मेरा चुनाव लड़ने की बात, मैं पार्षद का चुनाव लड़ूंगा या मेयर का, पार्टी मेरे पे जो विश्वास करेगी और मुझे लग, पार्टी को लगता है कि मैं इस पे अच्छा कर सकता हूँ, तो पार्टी मुझे जिम्मेवारी देगी, मैं पार्टी की उस जिम्मेदारी को निभाऊंगा।
तो आप सुन रहे थे mukesh dagar जी को, जिनका कहना है कि 35 वार्ड में से 16 वार्डों पर तैयारी पूरी तरह से कर ली गई है और जो बचे हुए वार्ड हैं उस पर तैयारी चल रही है। जब सवाल किया गया उनसे कि वो किस तरह से चुनाव लड़ेंगे, एज ए मेयर चुनाव लड़ेंगे, तो उनका साफ कहना है कि पार्टी उन पर भरोसा करती है और पार्टी उनको जो जिम्मेदारी देगी वो उसे पूरी तरह से निभाएंगे। तो देखते रहिए Nav Samachar, बेबाक खबर हर समय। धन्यवाद।